हलो एवरिवन जिन भी विद्यारतियों ने दिसंबर 2023 के अंदर लैप्ट ओवर और सप्लिमेंटरी के एक्जाम दीते उनका रिजल्ट 30 दिसंबर को जारी हो चुका था लेकिन इसमें कुछ एक प्रोब्लम आ रही थी जैसे प्रैक्टिकल और इंजिनेरिंग ड्रोइंग के इनके नम्मर थे वह सो नहीं होँ रहे थे तो उसके रिकार्डिंग डिजी टी ने एक नए लेटर जारी किया है जिसके अंदर, आप देख सकते हो यह लेटर, तीन तारीकों जारी किया गया है इसके अंदर आपके practical और engineering drawing के marks की re-entry के लिए इसको open किया गया है तो जिन भी विद्यारतियों के लिए engineering drawing और practical के marks नहीं हो रहे हैं, absent दिखा रहा है उनके लिए यहाँ पर आप देख सकते हो practical engineering marks enter for remaining training of December 2023 exam, उसके लिए 3 से 6 जनवरी 2024 तक का time दिया गया है उसके बाद 3 से लेके 8 जनवरी है नहीं 8 जनवरी तक आपके जो marks है वो आपके state जो नोडल होगा वहाँ से अप्रूव होँगे और जो result declare होगा, वो आपका DGT से 17 जनवरी को declare हो जाएगा उसके बाद में अगर आपको result में कोई problem रहती है तो उसके लिए आपके grievance का जो portal है वो 18 जनवरी को open होगा तो जिन भी विद्यारतियों को problem थी practical marks से related या engineering drawing marks से related वो चिंता नागरे 17 तारिक तक आपका result revise होके आपके सामने होगा दन्यवाद